प्रश्न पंद्रह, बगल की आकृति में किसी त्रिभुज ए बी सी की भुजा ए बी को बिंदु एम तथा एन तीन बराबर भागों में बांटते हैं। रेखाखंड एम पी और एन क्यू भुजा बी सी के समानांतर है। सिद्ध कीजिए कि पी और क्यू भुजा ए सी को तीन बराबर भागों में बांटेंगे। तो प्रश्न पंद्रह में पहले हम आकृति को बना लेते हैं यहाँ पे। तो इस तरह से देखिए आकृति बना हुआ है, ठीक है। तो इसका नाम है ए बी सी। तो त्रिभुज ए बी सी है यहाँ पे, यहाँ पे है एम पी, उसके बाद है एन क्यू, एन क्यू, ठीक है। इस तरह से आकृति बना हुआ है। तो कह रहा है बगल की आकृति में किसी त्रिभुज ए बी सी की भुजा ए बी को बिंदु एम तथा एन तीन बराबर भागों में बांटते हैं। देखिए कह रहा है कि त्रिभुज ए बी सी का जो भुजा ए बी है उसको एम और एन तीन भाग में बांट रहा है, यानी एम, एम एन और बी एन ये बराबर है, ये दिया हुआ है, ठीक है। क्या क्या दिया हुआ है, एम बराबर एम एन बराबर एन बी, क्योंकि एम तथा एन तीन बराबर भाग में बांट रहा है ए बी को, तो इसका मतलब हुआ कि एम, एम एन और एन बी बराबर है। अब रेखाखंड एम पी और एन क्यू भुजा बी सी के समानांतर है। देखिए रेखाखंड एम पी और एन क्यू जो है बी सी के समानांतर है, यानी तीनों भुजा समानांतर है। एम पी, एन क्यू और बी सी क्या है, समानांतर रेखा है। सिद्ध कीजिए कि पी और क्यू भुजा ए सी को तीन बराबर भागों में बांटेंगे। तो क्या सिद्ध करना है कि पी और क्यू भुजा ए सी को तीन बराबर भागों में बांटेंगे, यानी ए पी, पी क्यू और क्यू सी बराबर होगा, ये सिद्ध करना है। तो हम लिखेंगे त्रिभुज, तो लिखेंगे त्रिभुज ए एन क्यू में, तो त्रिभुज, त्रिभुज ए एन क्यू में देखिए त्रिभुज ए एन क्यू को सबसे पहले हम देखेंगे। त्रिभुज ए एन क्यू, देखिए इस त्रिभुज को, त्रिभुज ए एन क्यू, तो त्रिभुज ए एन क्यू में, त्रिभुज ए एन क्यू में एम, एम जो है एन का, एन का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है तथा तथा एमपी एमपी समानांतर एन क्यू है। तो देखिए त्रिभुज ए एन क्यू में एम जो है एन का मध्य बिंदु है और एमपी जो है एन क्यू के समानांतर है। ठीक है, देखिए त्रिभुज ए एन क्यू में एम क्या है, एन का मध्य बिंदु हो गया और एमपी समानांतर एन क्यू दिया हुआ है। ठीक है, एमपी एन क्यू और बी सी समानांतर दिया हुआ है। तो त्रिभुज एन क्यू में हम लिखेंगे, त्रिभुज एन क्यू में एम एम एन का मध्य बिंदु है और एमपी समानांतर है एन क्यू के। तो इसका मतलब हुआ कि मध्य बिंदु प्रमेय के विलोम से पी ए क्यू का मध्य बिंदु हो जाएगा। ठीक है, तो हम लिखेंगे अतः पी ए क्यू का पी ए क्यू का मध्य बिंदु होगा। ठीक है, जब एम एन का मध्य बिंदु है त्रिभुज एन क्यू में और एम पी समानांतर है एन क्यू के, तो पी ए क्यू का मध्य बिंदु होगा। अतः जब पी ए क्यू का मध्य बिंदु है तो ए पी बराबर हम लिख सकते हैं पी क्यू। क्या लिख सकते हैं, ए पी बराबर पी क्यू, और इसको हम पहला लिख लेंगे। तो देखिए जब पी ए क्यू का मध्य बिंदु हो गया तो ए पी बराबर पी क्यू लिख सकते हैं। पी क्या है, ए क्यू का मध्य बिंदु, तो ए पी बराबर क्या लिख लेंगे, पी क्यू हम लिख सकते हैं, क्योंकि पी क्या है, मध्य बिंदु हो गया है ए क्यू का, पी मध्य बिंदु है ए क्यू का, तो ए पी बराबर पी क्यू हो जाएगा, यानी ए पी और पी क्यू बराबर होगा। तो इस तरह लिख लेंगे ए पी बराबर पी क्यू, और इसको पहला लिख लेंगे। अब लिखेंगे अब एम एन बराबर एम एन बराबर एन बी और एम पी समानांतर एन क्यू समानांतर बी सी, क्यों, तो दिया है। तो देखिए एम एन और एन बी बराबर है और एम पी एन क्यू और बी सी क्या है, समानांतर है, यानी एम पी समानांतर एन क्यू समानांतर बी सी। तो चित्र में देखेंगे एम एन किसके बराबर है, एन बी के, ये दिया हुआ है। एम एन जो है एन बी के बराबर है, तो प्रश्न में दिया है कि एम, एम एन और एन बी बराबर है, तो हम लिख लेंगे एम एन बराबर है एन बी के और एम पी समानांतर है एन क्यू के और बी सी के, यानी एम पी एन क्यू और बी सी तीनों समानांतर रेखा है। ठीक है, तो अंतःखंड प्रमेय से क्या हो जाएगा, पी क्यू बराबर क्यू सी हो जाएगा अंतःखंड प्रमेय से। तो हम यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे क्या लिखेंगे, अतः क्या हो जाएगा, पी क्यू बराबर क्यू सी। क्यों होगा, तो यहाँ पे लिख लेंगे अंतःखंड अंतःखंड प्रमेय से। तो एम एन बराबर एन बी है और M P N Q B C समानांतर है, तो अंतःखंड प्रमेय से क्या हो जाएगा, पी क्यू बराबर क्यू सी। देखिए एम एन एन बी बराबर है, एम एन एन बी क्या है, बराबर है, एम एन और एन बी, तो और एम पी एन क्यू और बी सी समानांतर रेखा है, तो पी क्यू बराबर क्यू सी हम लिख सक पी क्यू बराबर क्यू सी हम लिख सकते हैं अंतःखंड प्रमेय से। ठीक है, तीन समानांतर रेखा है और उस पर जो अंतःखंड बन रहा है वो बराबर है, तो ये भी बराबर होगा, यानी पी क्यू और क्यू सी भी बराबर होगा। तो पी क्यू बराबर क्यू सी लिख लेंगे और इसको हम दूसरा लिख लेंगे। ठीक है, इसको हम दूसरा लिख लेंगे। तो पी क्यू बराबर क्यू सी को हम दूसरा लिख लेंगे। अब लिखेंगे अतः, अतः पहला और दूसरा से, पहला और दूसरा से क्या हो जाएगा, तो पहला में देखिए क्या था, पहला में था ए पी बराबर पी क्यू। ठीक है, पहला में क्या था, ए पी बराबर पी क्यू, और दूसरा में क्या लाए हैं, दूसरा में लाए हैं पी क्यू बराबर क्यू सी। देखिए पहला में ए पी बराबर पी क्यू है और दूसरा में पी क्यू बराबर क्यू सी है, यानी A P P A P P Q के बराबर है और यहाँ पे क्यू सी पी क्यू के बराबर है, यानी तीनों बराबर हो जाएगा, ए पी पी क्यू और क्यू सी बराबर हो जाएगा। तो लिखेंगे अतः पहला और दूसरा से ए पी बराबर पी क्यू बराबर क्यू सी। ठीक है, तो ए पी बराबर पी क्यू बराबर क्यू सी, देखिए ए पी पी क्यू और क्यू सी बराबर हो गया। तो पहला में था कि ए पी पी क्यू के बराबर, दूसरा में था पी क्यू क्यू सी बराबर, तो तीनों बराबर हो जाएगा, यानी ए पी पी क्यू और क्यू सी बराबर हो जाएगा। तो यही सिद्ध करना था, कह रहा था कि सिद्ध कीजिए कि पी और क्यू भुजा ए सी को तीन बराबर भागों में बांटेंगे। तो देखिए पी और क्यू भुजा ए सी को तीन बराबर भाग में बांट रहा है, तो ए पी बराबर पी क्यू बराबर क्यू सी आ गया है। इसका मतलब है कि पी और क्यू भुजा ए सी को तीन बराबर भाग में बांट रहा है। तो इस तरह हम प्रश्न पंद्रह हल करेंगे।